कैसे विकास हो उस देश का जहां डेर लाक सेलरी हर महीना पाने वाले संसदों की सेलरी इंकम टेक्स फ्री और 24 गंटे मौत की छाओं में रहने वाले सिपाही को 20,000 सेलरी पर इंकम टेक्स देना पड़ता है संसदों को परिवार के साथ रहते हुए भी हर साल 50,000 फोन कॉल फ्री घर से हजारों किलो मीटर दूर बैठे सैनिक को एक कॉल भी फ्री नहीं एक सांसद को फनीचर के लिए 75,000 रुपे बॉर्डर पर सैनिक को ड्यूटी के दोरान बारी से बचने के लिए तूटी हुई छपपर सांसद को हर साल 34 सवाई टिकट मुफ्त सैनिक ड्यूटी जाते हुए भी अपने पैसे से टिकट लेता है सांसद को वहन के लिए 4,000,000 का इंट्रेस्ट फ्री लोन एक सैनिक को घर के लिए लोन भी 12.55% से मिलता है और ये सब वहां हो रहा है जहां पूरा देश इस सैनिक की वज़ा से अपने परिवार के साथ चैन से सोता है एक बेटी ने अपनी मा से पूछा मा रेडियो पे सुना इंडिया जीत गई जो खेल रहे थे उन्हें एक करोन रुपिया मिला मा बोली हाँ बेटी सरकार कहती है वो देश के लिए खेल रहे थे इसलिए बेटी मा से बोली असमान में हेलिकॉप्टर से लटकते जवान को देखके मा क्या इन्हें भी मिलेगा एक करोन मा बोली ना बेटी ना हमारे यहाँ बल्ले से खेलने वाले कोई नाम मिलता है जान से खेलने वाले को नहीं उपरोक्त विचार अगर हिर्दय को असपर्श करे तो निवेदन है कि इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर करिए अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर देना, शेयर तो करी देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना धन्यवाद दोस्तों